नाव वी विल स्टार्ट लास टेंथ चेप्टर नमर 12 एक्ससाइस 12.2 कोर्शन नमर 8 कोर्शन नमर 8 is that कुछ इस टाइप से है कि एक स्क्वेर फिल्ड है 15 मीटर साइड की वहाँ पर एक O पॉइंट पर एक होर्स जो की टेप बंदा हुआ है और उसकी रस्ती जो है रोब जो है उसकी जो लंबाई है वो 5 मीटर है यानि कि वो 5 मीटर के अंदर के एरिया को ग्रासिंग कर सकता है तो यहाँ पर मैंने एक स्क्यार फिल्ड बना दिया है यहाँ पर O पर टैप बना दिया जहाँ पर वो बंदा हुआ है और वो यहाँ से C पॉइंट तक ग्रासिंग कर सकता है इतने पार्ट में तो कोशन नमर वन में जो फॉस पार्ट में उसने पूछा है कि वो कितने फिल्ड की एरिया की ग्रासिंग कर रहा है वो निकाली है और सेगेंड कोशन है यदी रसी को हम बढ़ा दें 5 से 10 मेटर तक कर दें तो बताइए कि दोनों के बीच में वो कितनी ग्रासिंग कर रहा है यानि कि यह पॉइंट से नेक्स्ट पॉइंट तब कितनी ग्रासिंग हो रही है वो बताई तो यहाँ पर हमने देखा कि सेक्टर बन रहा है यहाँ पर ठीक है यह पूरा सरकल है और यह सेक्टर बन रहा है सेक्टर मतलब क्वाडरेंट बन रहा है क्योंकि 90 डिगरी का एंगल है स्क्वेर का जो एंगल होता है वो 90 डिगरी का होता है तो हमने क्या देखा first question हमने किया so the area of field where horse can grass area of sector theta upon 360 pi r square theta की value हमने 90 put करी क्योंकि यह square field है cut किया और solve करने पर हमारा answer आया 19.625 meter square यह first part का हमारा answer था now second part हमसे पूछा गया है यदी rope को बड़ा दिया जाए 5 से 10 meter कर दिया जाए तो यहाँ पर हमने लिखा if the rope were 10 meter long 5 meter instant मतलब बढ़ाना 5 meter उसमें बढ़ा दी तो कितनी हो गई 10 अब area हमने निकाला area of sector तो यहाँ पर area of sector कितना हो गया theta upon 360 pi r square वही को फार्मूला लगाया then radius की जगए 10 डाल दिया solve किया 78.50 cm but question में उसने यह पूचा था कि कितना increase हुआ grazing का area मतलब कितना बढ़ गया तो हमने जो पूराना old था 78.5 उसमें से 90.625 minus कर दिया यानि कि हमारा answer आया 58.875 तो यह important question है अच्छे से इसे कर ले ना ठीक है चलिए आके बढ़ते हैं next question की तरफ question नमर 9 में हमको एक circle दिया हुआ है circle diameter दिया है कि diameter कितने centimeter का है नहीं हम इलिमेटर में दिया है 35 mm हमें radius की जरत पड़ेगी इसलिए 35 divided by 2 कर दिया ठीक अब यह कितनी line है total यह 10 part में divide है ठीक है तो यह each sector बना रहा है ठीक तो हमें radius तो बता चल गई 35.2 अब हमें angle निकालना है theta बट उससे पहले हमारा first question हम solve का लगते है first part में पूछा है total wire use इसको बनाने में कितना wire use होगा तो यह उपर वाले circle को तो बनाने में यह उसका circumference हो गया तो 2 pi r लग जाएगा लेकिन उसने यह अंदर के जो बनाने है 5 थीक तो इसमें wire used to diameter of 5 यानि कि जो diameter है उसका 5 गुना wire लगा है अंदर के जो लाइने हैं उनको बनाने के लिए ठीक है total 10 था तो कितना हो गया 5 5 diameter का wire लगेगा तो यहाँ पर क्या किया total wire used length of wire मतलब 2 pi r plus wire used to में diameter तो यहाँ पर 2 pi r लगाया plus 5 multiply 35 क्योंकि diameter 35 था ठीक और 5 बनाए तो 5 multiply 35 इस पूरे को solve किया तो हमारा answer है 285 mm मतलब इस पूरे circle को बनाने में हमें 285 mm wire लगेगा नाव इसका b वाला part है b वाले part में पूछा है कि sector बताओ each part का तो total 10 sector है तो circle divide 10 sector में divide होगा तो angle सबसे पहले निकाल लेते हैं 360 divided by 10 तो 36 degrees का angle निकला radius तो वही रहेगी तो 1 का निकाल लेते हैं theta upon 360 pi r square cut किया 1 upon 10 यहाँ पर 2 से 22 cut किया 11 वो last में मारा answer आया अब इसको divide करके pointer में भी answer लिख सकते हैं तो यहाँ पर each sector का यहाँ पर area आ जाएगा ठीक यदि वो 10 का पूस था था हम 10 का multiply कर देते हैं so easy question था यहाँ पर 2 question थोड़े lengthy थे 8 और 9 next question हम next video में करेंगे thank you अजाँ ंजाँ भाल strain्ली करेंगे